Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको बताने वाली हूँ रेडमी के फ़ोन्स में आप कैसे लॉक लगा सकते हैं। तो डायरेक्ट आपको सेटिंग्स पे जाना है। आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे आपको टच करना है। इसके बाद आपको दिखाई देगा स्क्रीन लॉक, फिंगरप्रिंट लॉक और फेस लॉक और ब्लूटूथ लॉक। ठीक है, मैं आपको स्क्रीन लॉक लगा के दिखा रही हूँ। यहाँ पे जाना है और आपको पैटर्न ड्रॉ करना है। जो आपको पैटर्न चाहिए आप उसको ड्रॉ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे अपना पैटर्न ड्रॉ कर रही हूँ। कंफर्म करना है, ऐड करना है। फिंगरप्रिंट के लिए कह रहा है ये। अगर आपको फिंगरप्रिंट ऐड करनी है तो आप फिंगरप्रिंट ऐड कर सकते हैं। आपने अपने सेंसर को बार बार टच करना है। आप सेंसर को टच करते रहेंगे तो ये फिंगरप्रिंट लेगा। टच करते रहिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे एक टिक का निशान आएगा और ये दिखाएगा कि आपका जो फिंगरप्रिंट है वो लग चुका है। उसके बाद आपको डन करना है। आपका ये जो लॉक है वो लग चुका है। देखिए यहाँ पे दिखा भी रहा है कि आपका स्क्रीन लॉक लग चुका है और फिंगरप्रिंट लॉक लग चुका है। फेस लॉक के लिए भी आपको सेम ऐसे ही करना है। यहाँ पे जाना है, अपना पैटर्न बनाना है। इसके बाद अपना फेस को यहाँ पे ऐड करना है और यहाँ पे नेक्स्ट करना है। इसके बाद वो आपके फेस को स्कैन करेगा और आपका फेस लॉक लग जाएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप हमारी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.